हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हमारा सब्जेक्ट है एडवांस मैथ, जिसमें हम एलजेब्रा टॉपिक कवर करेंगे। तो हमारा जो सब्जेक्ट है वो रहेगा एडवांस मैथ, और इस वीडियो में हम अपना चैप्टर कवर करेंगे एलजेब्रा। ये हमारा शुरू होगा, इसमें इंट्रोडक्शन पार्ट हमारा शुरू हो जाएगा। एलजेब्रा को मैं आपको अलग अलग टाइप वाइज सॉल्व करवाऊंगा, type one, type two, type three, type four, जो भी इसके टाइप्स हैं उन टाइप्स की डिटेल आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिल जाएगी। तो इस वीडियो लेक्चर को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एलजेब्रा में आपको क्या दिया होगा, इसको हिंदी में बीजगणित भी कहा जाता है। इसमें आपको ज़्यादातर जो क्वेश्चंस होंगे वो ए बी सी की फॉर्म में या एक्स वाई जेड की फॉर्म में दिए होते हैं, कि मतलब जिसे हम समीकरण कहते हैं। इसमें ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको समीकरण इक्वेशन की फॉर्म में दिए होते हैं, वो हमें सॉल्व करने होंगे। मतलब आपको उन समीकरण के इक्वेशंस के फॉर्मूले अगर याद हैं तो हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। बट मैंने इस अलजेब्रा को फॉर्मूला बेस्ड ना सॉल्व करके इसे पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, अलग अलग पार्ट में कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो जो एक्स वाई जेड होते हैं या जो ए बी सी हैं, इन्हें कहा जाता है चर। हिंदी में, इंग्लिश में कहते हैं वेरिएबल। इंग्लिश में कहा जाता है वेरिएबल, हिंदी में कहते हैं चर। जैसे एग्जांपल के लिए x plus y equal to three, तो ये पूरा तो क्या है समीकरण, ये पूरा तो क्या है समीकरण। समीकरण में क्या होगा, इक्वेशन। इक्वेशन में क्या होगा, ऐसी मतलब वेरिएबल्स का ग्रुप या चरों का ग्रुप जिसमें L H S left hand side और राइट हैंड साइड हो, दोनों तरफे होनी ज़रूरी है, उसे क्या कहा जाता है, समीकरण कहा जाता है। ठीक है, वेरिएबल की फॉर्म में कोई भी एक समीकरण दी होगी, लेफ्ट फॉर्म और राइट फॉर्म, तो लेफ्ट हैंड साइड और equal to right hand side आनी ज़रूरी है, तब उसे क्या कहा जाएगा, समीकरण। तो ये एक हमारी समीकरण है। यहाँ पर x और y ये क्या है, चर है, ये हमारे क्या हैं, वेरिएबल है। अब ध्यान रखना, मैं कहीं भी वेरिएबल या चर वर्ड यूज़ करता हूँ तो उसका मीनिंग अब आपको पता होना चाहिए। तो ये जो समीकरण है, एक समीकरण हुई और वेरिएबल कितने हैं, दो हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। एक और लिख रहा हूँ, जैसे ऐसे लिखा होगा x plus y equal to में पाँच, two x minus y equal to में थ्री, ये लिखा हुआ है। तो आप कह सकते हो इक्वेशन वेरिएबल, दो इक्वेशन है, इक्वेशन वन equation two. Variable कितने हैं? एक्स और वाई, दो वेरिएबल हैं, तो दो इक्वेशन हैं, दो वेरिएबल हैं। नेक्स्ट देखते हैं, x plus two y plus three z equal to six, x equal to four. तो यहाँ पर इक्वेशन है आपके पास दो, first equation, second equation. Variable हैं एक्स वाई जेड, कितने वेरिएबल हैं? तीन वेरिएबल हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना। ये इसे समीकरण कहा जाता है और इसे क्या कहा जाता है? वेरिएबल कहा जाता है। अब हमारा टारगेट क्या होगा, हमें कोई भी क्वेश्चन दिया होगा उसमें आपको आगे को सोल्व करने के लिए दिया होगा, तो वो जो सोल्व करना है वो आपसे एक्स वाई जेड की वैल्यू भी पूछ सकता है, या इनमें कोई रिलेशन बनाकर एक्स प्लस वाई कितना होगा, एक्स गुना वाई कितना होगा, इस तरह से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो इनको सोल्व करने के लिए एक रूल आता है, वो रूल ये होता है, जैसे मैं चर लिख रहा हूँ वेरिएबल, कोई भी दो लिख लेते हैं, एक्स कॉमा वाई, जेड लिखो, ए बी लिखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक्स कॉमा वाई की वैल्यू तब ही फाइंड हो सकती है जब कम से कम दो समीकरण दी हों। अब मैंने दो समीकरण वर्ड यूज़ क्यों किया है? चर कितने लिखे हैं? एक्स वाई, तो समीकरणें भी कितनी आएंगी? दो। दो वेरिएबल हैं तो इक्वेशन भी कितनी चाहिए? दो ही चाहिए। तो कहने का मतलब है एक्स वाई की वैल्यू तभी फाइंड होगी, वेरिएबल्स तभी फाइंड होंगे जब इनकी संख्या इक्वेशन से या तो कम होंगी या उससे बराबर होंगी। अगर चार समीकरण हैं तो वेरिएबल भी कितने होने चाहिए? चार। तभी मैं उनकी वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ, अदरवाइज मैं उनकी वैल्यू फाइंड नहीं कर सकता। ठीक है, तो तभी वेरिएबल की वैल्यू फाइंड होगी जब जितने वेरिएबल हैं कम से कम उतनी इक्वेशन हो। इक्वेशन ज़्यादा है कोई दिक्कत नहीं है, बट सोल्व तभी होगा जब जितने वेरिएबल हैं उतनी समीकरण हो। जैसे example x plus y equal to six, two x minus five y equal to five, ये आ गया। अब इक्वेशन एक, इक्वेशन दो, तो इक्वेशन तो मेरे पास दो हैं, वेरिएबल कितने हैं? दो, एक्स और वाई। तो इसका मतलब मैं इस समीकरण को सोल्व कर सकता हूँ, एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो हमारा अभी कंसर्न का टॉपिक नहीं है, तो हम यहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, A plus B plus two C equal to five, A minus B equal to six, B plus C equal to four. तो कितने समीकरण है? एक, दो, तीन समीकरण है, वेरिएबल तीन, तो तीन तो मेरे पास इक्वेशन है, तीन ही वेरिएबल हैं। इसका मतलब मैं इसको सोल्व कर सकता हूँ। कैसे करेंगे वो अभी हमारा कंसर्न टॉपिक नहीं है, बट इसको सोल्व किया जा सकता है। ऐसा तभी होगा जितने वेरिएबल कम से कम उतनी इक्वेशन। ठीक है, अगर ये आ जाए वेरिएबल ग्रेटर देन इक्वेशन, और वेरिएबल की संख्या इक्वेशन की संख्या से क्या है ज़्यादा, तो यहाँ पर आएगा कांट बी डिटरमाइंड। क्वेश्चन की बात नहीं चल रही, बात चल रही है वेरिएबल्स की वैल्यू हम फाइंड नहीं कर सकते। क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं नहीं कर सकते वो नहीं अभी बात चल रही, हम वेरिएबल की वैल्यू नहीं सोल्व कर सकते। जैसे example x plus y equal to पाँच है, तो एक समीकरण है, इक्वेशन है एक, वेरिएबल है दो, एक्स और वाई। इसका मतलब मैं इस समीकरण को सॉल्व नहीं कर सकता, मैं एक्स और वाई का मान ज्ञात नहीं कर सकता। इसे फाइंड करने के लिए मुझे दो समीकरण कम से कम चाहिए थी। तो यहाँ पर ध्यान रखना, वेरिएबल्स क्या हो गए इक्वेशन से ज़्यादा, इसका मतलब इसे सॉल्व नहीं किया जा सकता। सॉल्व का मतलब मैं एक्स और वाई की वैल्यू को फाइंड नहीं कर सकता। तो ये ध्यान रखना, ये दो पॉइंट इसका बेसिक था। इक्वेशन किसे कहते हैं, कौन सी इक्वेशन सॉल्व हो सकती है, कौन सी इक्वेशन सॉल्व नहीं हो सकती। तो ये जो पार्ट है ये हमारा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वाला पार्ट रहेगा, ये हमारा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट रहेगा, इसी पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। ठीक है, तो अब देखते हैं। तो हमारा फर्स्ट टाइप शुरू होने जा रहा है अब अलजेब्रा का, वो तो बेसिक स्ट्रक्चर बताया था। टाइप वन, टाइप वन का नाम मैंने रखा हुआ है, इसका नाम है लेट मेथड माना। तो ये आपका है पहला मेथड लेट। जितने भी मेथड आपको नेक्स्ट वीडियो में पता लग जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको लिस्ट दे दूंगा कि आपको अलजेब्रा के कौन-कौन से मेथड से क्वेश्चन सोल्व करवाए जाएंगे। ठीक है, इन मेथड में आपका कंप्लीट अलजेब्रा आ जाएगा। जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं वो मैक्सिमम आपको वीडियो क्लास में सोल्व करवाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो टाइप वन है लेट मेथड, माना कि आप अपनी मर्जी से वैल्यू मान सकते हो। तो सबसे पहले आपको इसमें ध्यान क्या रखना है, फर्स्ट पॉइंट, ये मेथड लगेगा कहाँ पर? मानना मेथड है, मानना का मतलब अपनी मर्जी से मानना, कोई मर्जी वैल्यू। तो ये मेथड वहाँ लगेगा, क्लियरली दिख रहा है। यहाँ तो एक्स और वाई की वैल्यू मैं फाइंड करूँगा, मानूँगा थोड़ी, और यहाँ मैं फाइंड तो कर नहीं सकता, तो यहाँ मुझे क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये तभी लगेगा जब वेरिएबल्स इक्वेशन से क्या हो ज़्यादा। तो वहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड तो नहीं कर सकते, तो वहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। ठीक है, तो इसे कहते हैं मानना। और वेरिएबल इक्वेशन से कम हो या उसके बराबर हो तब उसे कहा जाता है फाइंड करना। उस मेथड का नाम क्या होता है, फाइंड करना। तो वहाँ पर आपको एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी, वहाँ पर आप अपनी मर्जी से नहीं सॉल्व कर सकते। ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो इसमें दूसरा पॉइंट है, जब भी हम वैल्यू अपनी तरफ से एज्यूम करेंगे तो हमें दो बातों का ध्यान रखना है। पहला पॉइंट, वैल्यू मानते समय बटे में जीरो ना आए, ऊपर कुछ भी आ जाए बटे में जीरो नहीं आनी चाहिए, ध्यान रखना। वैल्यू आप कुछ मर्जी एज्यूम करो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट वैल्यू को एज्यूम करते टाइम ध्यान रखना कि डिवाइड में जीरो ना आए। एग्जाम्पल, पाँच बटे में ए माइनस बी है, ऐसे लिखा हुआ है। तो मैं वैल्यू एज्यूम करता हूँ, ए को मैंने टू एज्यूम किया, बी को ही मैंने टू मान लिया, तो टू माइनस टू कितना हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ ध्यान रखना है कि मुझे ए और बी की वैल्यू को टू टू या इक्वल एज्यूम नहीं करना, जिससे कि बटे में जीरो आ जाएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट ध्यान रखना है, अंडर रूट में माइनस ना आए। तो इन दो बातों का ध्यान रखना है, एज्यूम करते समय हमें इन बातों का ध्यान रखना है, एक तो बटे में जीरो ना आए, दूसरा अंडर रूट में माइनस का साइन ना आए। एग्जाम्पल के लिए जैसे ही लिखा हो, अंडर रूट में A plus A minus B, तो मैंने ए को अपनी मर्जी से टू मान लिया, बी को फाइव मान लिया, तो यहाँ पर ये मत करना two minus five under root में क्या आएगा, माइनस तीन। तो ऐसी गलती हमें नहीं करनी। वैल्यू को मानते समय आपको दो ही बातों का ध्यान रखना है, एक बटे में जीरो ना आए और एक अंडर रूट में माइनस ना आए। ठीक है, अब मैं आपको माना मेथड के बारे में बताता हूँ। ये आपका बेसिक स्ट्रक्चर कवर हो गया। माना मेथड कहाँ लगता है, क्यों लगता है, वो मैंने पहले बता दिया, क्योंकि वहाँ पर हम एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड नहीं कर सकते, वहाँ अपनी मर्जी से हमें वैल्यू माननी पड़ेगी। ठीक है, अब एग्जाम्पल से देखो, बिल्कुल बेसिक एग्जाम्पल से लेकर चलूँगा, जनरली इस तरह का एग्जाम्पल एग्जाम में नहीं पूछा जाता। ठीक है, हम्म तो अब देखो क्वेश्चन है, यदि a plus B equal to पाँच हो तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का मान कितना होगा, ठीक है। अब हम इसे सोल्व करते हैं। अब देखो सोल्व करने के लिए ए बी का मान पाँच दे दिया, ये फाइंड करना है। सबसे पहले समीकरण कितनी है, इक्वेशन कितनी है, एक है। कौन सी, A plus B equal to five. वो समीकरण है, वो फाइंड करना हमें ध्यान रखना, एक समीकरण है। फिर वेरिएबल कितने हैं, दो, कौन कौन से, ए कोमा बी। तो दो वेरिएबल हैं, इक्वेशन एक है, तो वेरिएबल ग्रेटर देन इक्वेशन, इसका मतलब वेरिएबल ज़्यादा है, समीकरण कम है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर मैं ए और बी का मान ज्ञात नहीं कर सकता। अगर नहीं कर सकता तो मुझे कौन सा मेथड लगाना पड़ेगा, लेट। तो ये क्वेश्चन लेट मेथड से सॉल्व करना हमें, ठीक है। अब हम इसे सॉल्व करते हैं। अब पहला मेथड लेट में। अब लेट मेथड का मतलब क्या है कि इसमें आप ए की वैल्यू कुछ मर्जी मान लो, ए की वैल्यू क्या मान लो, कुछ मर्जी मान लो। तो ए तो लिखना है मानना। जब ए को मैं मानूँगा तो उस टाइम मैं बी को मानूँगा थोड़ी, मैं बी को क्या करूँगा, फाइंड करूँगा। ये छोटे छोटे पॉइंट्स के ध्यान रखना। सपोज करो मैंने ए को टू मान लिया, तो मेरे पास इक्वेशन एक बची, वेरिएबल भी कितना बचा, एक ही बचा ना। दो वेरिएबल में से ए का मान तो मैंने मान लिया, तो बचा कितना, एक वेरिएबल। समीकरणें भी कितनी हुई, एक। तो वहाँ मुझे बी की वैल्यू माननी नहीं है, बी की वैल्यू क्या करनी है, ज्ञात करनी है, ठीक है। तो जब मैं एक को मान लूँगा, मेरे पास एक ही बचेगा, तो मैं उसे क्या करूँगा, फिर फाइंड करूँगा, ठीक है। तो ए को मानना है, बी फाइंड करना है। अब यहाँ पर कोई कंपलसरी नहीं है कि ए को ही मानना है, आप बी को मानो तो ए को फाइंड कर लेना, बट दोनों को नहीं मानना। ये सिंपल क्वेश्चन है, तो हमें लगता है कि हम ए को टू मान लेते हैं, बी को थ्री मान लेते हैं। उस केस में आपने बी को थ्री नहीं माना, क्वेश्चन सिंपल था तो आपको दिख रहा है कि आप मान रहे हो, बट एक्चुअल में आपने बी को थ्री फाइंड किया था, ठीक है। अब ए को मान लेते हैं टू, बी को मानना नहीं है, फाइंड करना है, फाइंड करते हैं। अब ए की जगह टू पुट करो, two plus B equal to five, तो बी इक्वल टू क्या आया, थ्री आ गया। ए भी मिल गया, बी भी मिल गया, वैल्यू पुट करो, टू प्लस थ्री का होल स्क्वायर, फाइव का square equal to twenty five, ये आपका आंसर आ गया। अब बात है कि सर मैं वैल्यू चेंज करूँगा तो मेरा आंसर चेंज हो जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा, ठीक है। दो फॉर्म आएंगी, मैं दोनों फॉर्म बताता हूँ, तो ऐसा कभी भी नहीं होगा, आपका आंसर कभी भी नहीं बदलेगा, ठीक है। पहले मैं वैल्यू चेंज करता हूँ, तो मैंने ए को मान लिया one one plus B equal to five, B आया फोर। फाइंड क्या करना था, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एक प्लस चार का होल स्क्वायर, ए बी की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है पाँच का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो फिर आंसर ट्वेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट, कुछ मर्जी जो आपको ठीक लगे वो वैल्यू मानो, कोई बर्डन नहीं लेना। मैंने ए को मान लिया जीरो, जो आपको ठीक लगे बिल्कुल फ्री माइंड होकर। ए को जीरो, तो zero plus B equal to five, B equal to five आ गया, पुट करो जीरो प्लस फाइव का होल स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, आंसर फिर ट्वेंटी फाइव आ रहा है। तो हर बार आपका आंसर सेम आएगा, आपका आंसर कभी भी नहीं चेंज होगा, इस चीज़ से आप फ्री रहना, ठीक है। आंसर कहाँ चेंज होगा मैं आपको डिटेल में बताऊंगा सारी चीज़ें। फिर मैंने ए को अज्यूम किया माइनस टू, प्लस का मानो माइनस का मानो जीरो मानो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये चीज़ें सीखनी है बस। Minus two plus B equal to five, minus का टू उधर जाकर प्लस का, फाइव प्लस टू सेवन, तो फाइंड करना है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ए की वैल्यू है माइनस टू, बी की वैल्यू आई है seven, minus two plus seven five square, result आ गया ट्वेंटी फाइव। तो हर बार आपका आंसर क्या आ रहा है ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ चुका है ट्वेंटी फाइव। आप कुछ भी वैल्यू अज्यूम करोगे आपका आंसर कभी भी नहीं चेंज होगा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, दो केस हैं, मैं दोनों केस को अलग अलग सोल्व करवाऊंगा, case one case two. Case one आएगा जिसमें ऑप्शन आपके सारे के सारे नंबर की फॉर्म में होंगे, ten six eleven twenty five, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। केस टू क्या होगा, केस टू में आपको दिया होगा A minus B, A B, A square plus B square, और डी ऑप्शन दिया होगा A square plus B square plus two A B. इस तरह से दिया होगा कि देखो इसमें तो ऑप्शन नंबर की फॉर्म में आ रहे हैं सारे के सारे, बट अगले क्वेश्चन अगले जो ऑप्शन दे रखे हैं वो आपको ए बी की फॉर्म में दे रखे हैं। तो उस केस में क्या करना है, नंबर की फॉर्म में तो ट्वेंटी फाइव आपका आ गया, आपको कुछ नहीं सोचना।
जब आपके option A B C D की फॉर्म में आ जाए तो आपको क्या करना है, जो वैल्यू आपने ए और बी की एज्यूम की थी या ए और बी की वैल्यू हमें, हमारे पास आई थी, जैसे इसमें देखते हैं ए को वन माना था, बी को क्या माना था, चार मान, चार आया था, तो आप एक और चार वैल्यू पहले यहाँ पुट करो, यहाँ पर जो आपको फाइंड करना है वहाँ से मिला ट्वेंटी फाइव। अब जो ऑप्शन आपको ट्वेंटी फाइव बनाएगा किस पे, ए वन पे, बी फोर पे, वो ऑप्शन क्या होगा सही, बाकी सारे ऑप्शन क्या होंगे गलत। तो जो आपके पास ए बी की वैल्यू क्वेश्चन में आई थी वो वैल्यू जहाँ से आपको जो आपको फाइंड करना है वहाँ भी पुट करनी है, फिर वही वैल्यू आपको ऑप्शन में भी पुट करनी है। तो मैं आपको ये कह रहा हूँ केस वन केस टू मैं दोनों सेपरेटली क्वेश्चन करवाऊंगा, आप उसकी चिंता मत करो, ठीक है। अभी के लिए आपको ध्यान रखना है कि आपके पास जो ए बी की वैल्यू आई है वो आप ऑप्शन में भी पुट करोगे। जब मैं यहाँ पर ए बी की वैल्यू पुट करूँगा one minus four minus three, तो ये सारे के सारे नंबर में कन्वर्ट हो जाएंगे। जब नंबर में कन्वर्ट होंगे तो वो आंसर सही होगा जो हमारा मैच हो जाएगा, ठीक है। जब नंबर के फॉर्म में दिया होगा तो आपको दोबारा वैल्यू चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। कई बार क्या होगा, दो आंसर मैच कर जाएंगे, आंसर कितने मैच करेंगे, दो कर जाएंगे। जैसे ए को जीरो माना था तो बी पाँच आया था ना, ए को जीरो माना था तो बी पाँच आया था। अब मैं पुट करता हूँ जीरो माइनस पाँच ट्वेंटी फाइव नहीं आ रहा, जीरो इंटू पाँच नहीं आ रहा, जीरो का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, जीरो का स्क्वायर जीरो, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, two A B, A zero है तो जीरो हो गया, ये भी ट्वेंटी फाइव। अब क्या करें, तो उस केस में आपको वैल्यू चेंज करनी है, तो एक बार इसे यहीं छोड़ दो, जब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा तब आपको काफ़ी अच्छे से समझ आएगा। तो ऑप्शन दो ही फॉर्म में आएंगे, फर्स्ट फॉर्म है नंबर की फॉर्म में, सेकंड फॉर्म है ए बी की फॉर्म में। अगर ए बी की फॉर्म में आए तो वो जो वैल्यू ए और बी की थी वो आपको ऑप्शन में भी पुट करनी है, ठीक है। तो ये था आपका लेट मेथड। तो जब आप ए और बी की वैल्यू फाइंड ही नहीं कर सकते, उस केस में आपको ए और बी सी जो भी आपके पास वेरिएबल हैं उनकी वैल्यू आप अपनी मर्जी से एज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। अब कितने की एज्यूम करनी है वो आपको बता ही दिया। मेरे पास दो इक्वेशन हैं, तीन वेरिएबल हैं, दो इक्वेशन है, तीन वेरिएबल हैं, तो एक वेरिएबल तो मान लेना है, बाकी दो को क्या करना है, फाइंड करना है। जितनी इक्वेशन है उतने वेरिएबल को हमेशा ज्ञात करना है, फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर थे मेरे पास एक इक्वेशन थी, तो एक वेरिएबल मैं फाइंड करूँगा, वेरिएबल दो थे, एक मैं फाइंड करूँगा तो एक ही मान लूँगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, इसे देख लेते हैं, नोट बना के लिख लेते हैं।
एग्जाम्पल एग्जाम्पल हमारे पास दो समी, समीकरण लिख रहे कोई भी सिंपल डेटा लिख रहे हैं, दो इक्वेशन है, तीन वेरिएबल हैं। तो हमें क्या करना है? हमें क्या करना है? एक वेरिएबल तो क्या करना है? मानना है। दो वेरिएबल क्या करने हैं? फाइंड करने हैं, ये ध्यान रखना। जितनी समीकरण है उतने तो फाइंड करने हैं, बाकी सारे क्या करने हैं? मान लेने हैं। जैसे एक इक्वेशन आ गई, तीन वेरिएबल हो गए, तो इसमें क्या करोगे? एक को तो फाइंड करोगे और दो क्या करोगे? मान लोगे। ठीक है, ये ध्यान रखना। तो ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर था। इससे आप अलजेब्रा के काफ़ी बड़े बड़े क्वेश्चन बड़े इजी मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो अब एक एग्जांपल देखते हैं जो क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है पहले। तो अब देखो क्वेश्चन है, यदि a plus b plus c equal to zero हो तो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का मान क्या होगा। ये क्वेश्चन आ गया। अगर कह रहे हैं a plus b plus c तीनों का जोड़ क्या है? जीरो, तो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की वैल्यू क्या आएगी। अब ये फॉर्मूले से भी सॉल्व होगा, ठीक है, अगर जिसको फॉर्मूला याद है वो सॉल्व कर सकता है, बट अभी का हमारा टारगेट क्या है, कोई ऐसा स्टूडेंट जो पहली बार अलजेब्रा कर रहा है वो भी इस क्वेश्चन का आंसर फाइंड करेगा बड़े ईजी वे से। सबसे पहले सोल्यूशन में देखते हैं इक्वेशन कितनी है। ये इक्वेशन इक्वल टू जीरो, एक, ये इक्वेशन नहीं है, ये फाइंड करना है। वेरिएबल कितने आ रहे हैं? तीन, ए बी सी। तो एक इक्वेशन है तो एक तो क्या करना है? फाइंड, और दो हमें क्या करने हैं? मान लेने हैं। ठीक है, तो कोई मर्जी मान लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कुछ मर्जी वैल्यू मानो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, प्लस मानो, जीरो मानो, नेगेटिव मानो, वो आपकी चॉइस है। बट वैल्यू अज्यूम करते टाइम क्या ध्यान रखना है, बटे में जीरो ना आए, अंडर रूट में माइनस ना आए। ठीक है, अब इसने जो दिया है वो उसको लिख लेते हैं, A plus B plus C equal to zero. तो वैल्यू कैसी मानी जाए, वैल्यू ऐसी मानो जिससे कि कैलकुलेशन कम आए, सिंपल सा रूल है। तो मैं आपको इसमें सारे लेवल कवर करवाऊंगा। तो मैंने ए को मान लिया वन, बी को मान लिया टू। अब सी को नहीं मानूँगा, सी फाइंड करूँगा, एक तो फाइंड करना है ना, दो मान लिए तो one plus two plus c equal to zero, c equal to कितना आएगा? माइनस तीन, टू प्लस वन थ्री, उधर जाकर माइनस थ्री, ये आ गया। अब इसे पुट करते हैं जो फाइंड करना है, a cube one cube, two b cube two cube, c cube minus का थ्री क्यूब, माइनस का थ्री, ए का मान है वन, बी का मान है टू, सी का मान है माइनस थ्री, एक का क्यूब एक, दो का क्यूब आठ, माइनस तीन का क्यूब माइनस का सत्ताईस, माइनस माइनस प्लस, तीन दूनी छः, छः तीन अट्ठारह, आठ और एक नौ और अठारह सत्ताईस, माइनस सत्ताईस, सोल्व करने पे क्या आ गया? जीरो। तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया? जीरो। अगर ऑप्शन नंबर की फॉर्म में है, ऑप्शन किसकी फॉर्म में है? नंबर की फॉर्म में है, तो जो जीरो है वो आंसर हो गया। अगर ऑप्शन ए बी सी की फॉर्म में है फिर हमें चेक करना पड़ेगा, वो मैं दोनों केस आपको सेपरेटली करवाने वाला हूँ, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको बेसिक सिखा रहा हूँ। अब हम वैल्यू चेंज करके देखते हैं, क्या आप भी जीरो आ रहा है। तो ए को मैंने मान लिया वन, बी को भी वन ही मान लिया, सेम मान लिया, one plus one plus c equal to zero, c की वैल्यू क्या आ गई? माइनस टू, वन का क्यूब, फिर वन का क्यूब, फिर आया माइनस टू का क्यूब, फिर minus three A B C, जो मुझे फाइंड करना था, ठीक है। वन का cube one plus one minus eight, minus minus plus तीन दूनी छः, छः और दो आठ, आठ में से आठ घटाए जीरो, फिर जीरो आ गया। वैल्यू चेंज करते हैं, कुछ मर्जी वैल्यू मानो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ए को जीरो मान लिया, बी को वन, मैंने कहा था वैल्यू सिंपल मानो जिससे कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो zero plus one plus c equal to zero, c equal to क्या आ गया? Minus one. पुट करते हैं ए का क्यूब प्लस बी का क्यूब प्लस सी का cube minus three A B into C. Zero cube zero हो गया, वन का cube one, minus one cube का माइनस वन, तो ज़ीरो इंटू समथिंग ज़ीरो, तो वन में से वन घटाया ज़ीरो, आपका आंसर क्या आ गया? ज़ीरो। हर बार आपका आंसर क्या आ रहा है? ज़ीरो। जो ऑप्शन ज़ीरो होगा उसे आप लगा देना, आपका आंसर आ जाएगा। अब मैं बता रहा हूँ इस क्वेश्चन की बेस्ट वैल्यू क्या है। आपको नीडर होके वैल्यू अज्यूम करनी है। ए को ज़ीरो मान लिया, बी को भी ज़ीरो मान लो, कैलकुलेशन क्यों बढ़ानी है? मैंने कहा वैल्यू कुछ मर्जी एज्यूम करो जो आपको ठीक लगे, बट बटे में ज़ीरो ना आए, अंडर रूट में माइनस ना आए। तो zero plus zero plus C equal to zero, C का मान क्या आ गया? ज़ीरो। ज़ीरो का क्यूब, ज़ीरो का क्यूब, ज़ीरो का cube minus three, zero into zero into zero, solve करने पे आंसर क्या आया? ज़ीरो। ये आपका आंसर हो गया। तो आपको वो वैल्यू माननी है जिससे कैलकुलेशन सिंपल आए, और दो बातों का ध्यान रखना ही है, बटे में ज़ीरो ना आए, अंडर रूट में माइनस ना आए। कुछ भी दोनों सेम मानो, दोनों प्लस के, दोनों माइनस के, एक प्लस का एक माइनस का, बड़ी वैल्यू छोटी वैल्यू, जितनी वैल्यू सिंपल मानोगे उतनी कैलकुलेशन कम आएगी, ठीक है। अगर बड़ी वैल्यू मानोगे तो कैलकुलेशन बढ़ जाएगी, उससे कोई बेनिफिट नहीं है। आंसर लास्ट में वापस फिर वही ज़ीरो आएगा। ज़ीरो कब नहीं आएगा? जब हम कैलकुलेशन मिस्टेक कर देंगे। अदरवाइज इस क्वेश्चन का आंसर ज़ीरो है तो ज़ीरो आएगा, अगर आंसर कुछ और है तो हर बार कुछ और आएगा, पर आंसर कभी भी बदलेगा नहीं। अब आंसर नहीं बदल रहा, इसका रीज़न क्या है? अब ये एक समीकरण दिया है, कह रहा है इसका मान क्या होगा, तो इसका मान हर बार सेम ही रहेगा ना। इसका मान या तो ए बी सी की फॉर्म में आए तो ए बी सी की वैल्यू बदलेगी तो आंसर भी बदलेगा, ठीक है, उस केस में ऑप्शन ए बी सी में होंगे। अगर इसकी कोई फिक्स वैल्यू आ रही है तो वो फिक्स वैल्यू हमेशा फिक्स ही रहेगी ना। तो इसने कहा तीनों का जोड़ जीरो होना चाहिए, इसने ये तो नहीं कहा ना तीनों प्लस के होने चाहिए, तीनों माइनस के होने चाहिए, इसने हमें कोई गाइडलाइन नहीं दी, इसने कहा तीनों का जोड़ जीरो, मतलब ऐसी तीन वैल्यू जिनको जोड़ने पे जीरो आ रहा है उस पर ये हमेशा ही आपको एक फिक्स आंसर मिलेगा उस पर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट में मैं आपको इस पर प्रैक्टिस सेशन रखेंगे, दोनों केस अलग अलग करवाऊंगा, ठीक है। केस वन में जो होंगे ऑप्शन सारे ऑप्शन होंगे नहीं, मतलब नंबर की फॉर्म में होंगे, तो वहाँ पर मैं ऑप्शन देने वाला ही नहीं। केस टू में ऑप्शन वेरिएबल की फॉर्म में आएंगे तो वहाँ मुझे आपको ऑप्शन शो करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। Okay, thank you.